Hello Bachho, welcome to Sr classes. अभी की इस video में हम लोग पढ़ने वाले हैं 10th क्लास मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर 2, जिसका नाम है बहुपद। तो इस video में हम लोग देखेंगे कि इस चैप्टर में कौन-कौन से ऐसी चीज़ें हैं जिसे जानना जरूरी है, यानी कि थ्योरी पोर्शन। किसी भी चैप्टर का थ्योरी पोर्शन जो होता है वो उसका जान होता है, ठीक है। और आज हम लोग वही पढ़ने वाले हैं, मतलब कि बहुपद कहते किसे हैं, कैसे बनता है, कितने प्रकार का होता है, है ना, बहुपद का मान किसे कहते हैं, किस तरीके से निकाला जाता है, बहुपद का शून्यक किसे कहते हैं, किस तरीके से निकाला जाता है, ये सब कुछ हम लोग आज की इस एक video में सीखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बहुपद से। लेकिन बहुपद को जानने से पहले आपको दो बातों का और ज्ञान होना आवश्यक है। वो है कि संख्याओं को दो तरीके से बांटा गया है। वैसे तो संख्याओं को कई तरीके से बांटा गया है, जैसे कि प्राकृत संख्या हो गया, पूर्ण संख्या, सम संख्या, विषम संख्या, बहुत तरीके से बांटा गया। लेकिन इन सब बंटवारे के अलावा संख्या को और भी एक तरीके से बांटा गया है, और वो जो तरीका है उसे कहा जाता है चर संख्या और अचर संख्या, ठीक है। अब ये चर संख्या किसे कहते हैं? तो वैसी संख्याएं जिनका मान बदलता रहे, जिनका मान बदलता रहे उसे चर संख्या कहते हैं, ठीक है। अब आप लोग कहोगे सर ऐसी कौन सी संख्याएं हैं जिनका मान बदलता रहता है? तो जैसे हम लोग किसी भी सवाल को सॉल्व करने के लिए x मानते हैं, y मानते हैं, z मानते हैं, तो क्या x का मान हर बार एक जैसा ही आता है? माना कि पिता का उम्र x, तो कभी 60 वर्ष आता है, कभी 40 वर्ष आता है, कभी 50 वर्ष आता है। X एक पर्टिकुलर वैल्यू नहीं ना लग रहा है कि हाँ भाई x मतलब कि 50, ऐसा तो नहीं है। X का मान हर बार क्या हो रहा है, चेंज हो जा रहा है। तो वैसी संख्याएं जिनका मान बदलता रहे उसे क्या कहते हैं, चर संख्या कहते हैं। और वैसी संख्याएं जिनका मान नहीं बदले उसे अचर संख्या कहते हैं। जैसे कि 3 लिख दिया, 5 लिख दिया, है ना, 7 लिख दिया। अब आप लोग कहोगे सर सिर्फ विषम संख्या लिख रहे हैं, तो नहीं भाई, 2 4 कुछ भी लिख दो, 1 2 3 0 कुछ भी लिख दो। माइनस वाली संख्याएं भी जो होती हैं वो क्या होती हैं, अचर संख्या। अगर आपने यहाँ पे बोर्ड पे 4 लिख दिया और सो गए तो ऐसा थोड़ा है कि कल उठ करके इसका मान बदल जाएगा, हमेशा 4 रहेगा, ठीक है। आज मतलब कि एक सवाल बनाया question number one, question number one में अगर हमने ऐसे लिखा तो इसका वैल्यू 4 पढ़ेंगे, तो क्वेश्चन नंबर 2 जो है उसमें भी अगर हमने ये लिखा तो इसका मतलब क्या है कि ये 4 ही है जो 3 के बाद आता है और 5 से पहले आता है। लेकिन अगर आपने क्वेश्चन नंबर 1 में कहीं पे x माना, हो सकता है कि इस क्वेश्चन में x 5 आया है, क्वेश्चन नंबर 2 में भी x मानोगे तो कोई ज़रूरी नहीं कि x is equal to five ही आए, हो सकता है इसमें 6 आ जाए, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन में अगर हमने ये लिखा तो इसका मतलब 4 था, यहाँ पे ऐसे लिखा तो इसका मतलब भी 4 है, लेकिन क्वेश्चन नंबर 1 में x लिखा तो उसका मतलब 5 है, लेकिन क्वेश्चन नंबर 2 में जब x लिखा तो उसका मतलब क्या हो गया, 6 हो गया। तो दो क्वेश्चन में इसने अपना रंग बदल लिया तो इसे चर संख्या कहते हैं, इसने अपना रंग नहीं बदला तो इसे क्या कहते हैं, अचर संख्या कहते हैं। तो चर अचर समझ में आ गया। अब हम लोग समझते हैं बहुपद के बारे में, आइए देखते हैं।
अब हम लोग समझते हैं बहुपद को कि बहुपद किसे कहते हैं। तो जब हम संख्याओं को दो या दो से ज़्यादा संख्याओं को एक साथ सजा के लिखते हैं ना, तो उसे कहा जाता है पद। जैसे देखिए यहाँ पे मैंने लिखा यहाँ पे एक अचर संख्या टू और इसके साथ एक चर संख्या लिख दिया एक्स, ठीक है, तो ये एक पद का निर्माण किया। ऐसे ही एक और संख्या यहाँ पे लिख दिया फोर और इसके साथ एक चर संख्या लिख दिया बाई, तो ये भी एक पद का निर्माण किया। और जब इसको प्लस या माइनस के जरिए हम किसी भी चीज़ के जरिए अलग अलग कर दें, ठीक है, तो इस तरीके का जो संख्या बनता है ना, इसे हम लोग क्या कहते हैं, बहुपद कहते हैं, ठीक है। ये कोई पर्टिकुलर डेफिनेशन नहीं है, डेफिनेशन तो अलग तरीके से होता है, बहुपद का ये रूप भी नहीं है, ठीक है। लेकिन समझने के नज़रिए से आप ऐसे समझ सकते हो कि चर और अचर संख्याओं के संयोग से मिल करके जो नया संख्या बनता है ना, उसे हम लोग क्या कहते हैं, बहुपद कहते हैं। और बहुपद जो होता है वो कई प्रकार का होता है, ठीक है। आपको जरूरी नहीं कि आगे में टू हो, अगर एक्स और वाई लिखा हुआ है तो ये भी एक प्रकार का क्या है, बहुपद है। अब ये कैसा बहुपद है, कितने घात का, कितने पद का, ये सब कुछ हम लोग बाद में पढ़ने वाले हैं। तो बहुपद जो होता है वो चर संख्याएं और प्लस अचर संख्याएं दोनों के संयोग से मिलकर के बनता है, ठीक है। अगर सिर्फ कहीं पे चर संख्या लिखा रहे तो भी बहुपद है, और अगर कहीं पे सिर्फ अचर संख्या लिखा रहे तो भी बहुपद है। लेकिन मेनली इन दोनों के संयोग से बनाई गई संख्याओं को हम लोग क्या कहते हैं, बहुपद कहते हैं, जिसका जो सामान्य रूप होता है। अब मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि बहुपद कैसा होता है, ठीक है। तो मान लीजिए ए है, ठीक है, ये एक अचर संख्या ए जीरो मान लेते हैं, इसके साथ जुड़ा हुआ है ए वन एक्स वन, ठीक है, इसके साथ जुड़ा हुआ है ए टू एक्स टू, इसके साथ और जुड़ा हुआ है ए थ्री एक्स थ्री, ऐसे ही करते ये चला गया है कहाँ तक, ए का पावर एन और एक्स का पावर एन तक। आप लोग कहोगे सर ये क्या लिख दिए, कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो देखिए ए जो है ना, इसको कहा जाता है अचर संख्या। तो अचर संख्या तो आप लोग जानते होंगे, अभी बताएं अचर संख्या कौन, जिसका मान नहीं बदले उसे क्या कहते हैं, अचर संख्या कहते हैं। यानी इसके जगह पे कोई अचर संख्या लिख दो, हमने लिख दिया फोर ए वन, मतलब कुछ भी लिख सकते हो। ये जो ए वाला जो है ना, इसको हम लोग अचर संख्या कहते हैं। तो ये क्या है, इसके जगह पे मान लिया थ्री लिख दिया और एक्स का पावर वन लिख दिया एक्स प्लस ए टू का मान कुछ भी हो सकता है, टेन लिख दिया और एक्स का स्क्वायर। तो देखो इस प्रकार से जो संख्या बनती चली जा रही है ना, इसे हम लोग क्या कहते हैं, बहुपद कहते हैं। अब कोई जरूरी नहीं कि संख्या एकदम यहाँ तक बने, ठीक है, ऐसा नहीं है कि इसके आगे प्लस दे करके आगे में कुछ रहे, पंद्रह रहे और एक्स का पावर थ्री रहे, फिर भाई दस रहे, एक्स का पावर फोर रहे, ऐसे चलता ही रहे एक्स का पावर एन तक, कोई जरूरी नहीं। अगर आप लोग स्टार्टिंग के दो पद भी लिखते हो ना, तो ये भी एक प्रकार का बहुपद है, और अंतिम तक लिख दोगे तो ये भी एक प्रकार का बहुपद है। ये इसका सामान्य रूप होता है, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब हम लोग पढ़ेंगे बहुपद के घात किसे कहते हैं, ठीक है जी। तो आइए देखते हैं।
तो अब हम लोग देखते हैं बहुपद का घात। तो घात समझने से पहले, बहुपद का घात समझने से पहले ये समझ लेते हैं कि घात होता क्या है, ठीक है। तो देखिए अगर हमने कहीं पे लिखा x और इसका पावर लिख दिया थ्री, तो इसको हम लोग ऐसे पढ़ते हैं कि x जो है इसे आधार कहा जाता है, ठीक है, और जो इसके ऊपर यहाँ पे लिखा रहता है ना, इसी को घात कहा जाता है, ठीक है बच्चों। तो बहुपद का घात किसे कहेंगे? तो बहुपद का घात कहा जाता है सबसे बड़ी घात को। सबसे बड़ी घात जो होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं? बहुपद का घात कहते हैं, ठीक है। अब जरा से यहाँ पे समझिएगा, जैसे हमने यहाँ पे एक बहुपद लिखा x square plus five x और प्लस में सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि सबसे बड़ा घात किसका है, तो अच्छा हाँ, इससे पहले एक चीज और देख लेते हैं, पद लगे हाथ ये समझ लेते हैं पद किसे कहते हैं। तो देखिए प्लस और माइनस, प्लस रहे या तो फिर माइनस रहे, प्लस के इस तरफ ये एक अलग चीज हो गया, प्लस के इस तरफ ये एक अलग चीज हो गया, हाँ फिर प्लस है तो इससे पहले और इसके बाद वाला अलग अलग होगा, तो ये अलग। तो टोटल कितने बॉक्स बने? तीन बॉक्स बने, और इन तीनों बॉक्सों को क्या कहा जाता है? पद कहा जाता है, ठीक है। तो अब हम लोग एक एक पद का घात देखेंगे और जिस पद का घात सबसे बड़ा होगा ना उसी घात को कह देंगे कि ये बहुपद का घात है, ठीक है। तो इस पद का घात कितना है, और घात हम लोग देखते हैं चर संख्या के पावर के जो रूप में होता है उसी को घात कहते हैं। तो x चर संख्या है, इसका पावर कितना है टू, तो यहाँ पे इसका घात हो गया टू। यहाँ पे x यहाँ पे है, इसका पावर क्या है वन। जब सिर्फ x लिखा रहे ना तो पावर कितना होता है इस पे वन होता है, ठीक है। तो इसका घात हो गया वन। इस पद का घात कितना है, तो यहाँ पे तो चर संख्या है ही नहीं, तो चर संख्या था x यहाँ पे था लेकिन उसका पावर जीरो था, इसीलिए इसका घात कितना हो जाएगा जीरो। आप लोग कहोगे सर ये क्या हो गया, तो यहाँ पे देखिए पहले से सिक्स लिखा हुआ था ना, क्या हम सिक्स को ऐसे नहीं लिख सकते सिक्स गुने एक्स का पावर जीरो, फर्क पड़ जाएगा क्या? थोड़ा सा सॉल्व करते हैं। सिक्स गुने एक्स का पावर जीरो कितना होता है वन होता है, यानी कि सिक्स, दोनों तो बराबर ही है, ठीक है। तो एक्स का पावर जीरो हम लोग साथ में लिख सकते थे। तो यहाँ पे एक चर संख्या था जिसका पावर जीरो था, तो इसीलिए इस पद का घात कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से एक चीज हमने और सीखा कि कोई भी जो अचर संख्या होता है उसका घात कितना होता है बच्चों, अचर संख्या का घात होता है शून्य, ये आप लोग याद रखोगे, ठीक है। अब ये नहीं कि अचर संख्या पे घात शून्य होता है, अचर संख्या का पावर वन होता है, लेकिन एज अ पद, पद के रूप में बहुपद में इसका घात कितना होता है शून्य, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पे देखा, ठीक है। और एग्जाम्पल करेंगे, चीजें और क्लियर होती चली जाएंगी, ठीक है। यहाँ पे और एग्जाम्पल एक दो देखते हैं। हमने यहाँ पे लिखा एक्स का power five plus five x का power three plus six x का स्क्वायर और प्लस में फोर। अब देखिए यहाँ पे कि इसका घात क्या हो जाएगा, है ना। तो इस पद का घात देखो कितना है, फाइव। इस पद का घात देखिए कितना है, थ्री। आप लोग को पद पहचानना आ गया ना, प्लस और माइनस के जरिए जो अलग होया हुआ रहे उसे एक अलग पद कहते हैं। जैसे ये वाला जो चीज है ना, इस तरफ भी प्लस है, इस तरफ भी प्लस है, बीच में, तो ये एक अलग पद है। और यहाँ पे देखिए चर संख्या कौन है, ये वाला संख्या चर है, तो उसका पावर कितना है, टू है, तो ये हो जाएगा टू। ये चर संख्या इसके साथ एक्स जीरो रहा होगा, है ना, तो इसका पावर कितना हो जाएगा, जीरो, या तो कह सकते हैं घात कितना हो जाएगा, जीरो। आप लोग कहोगे सर यहाँ पे बार बार एक्स क्यों लिख रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आप बाई भी लिख सकते थे, बाई का पावर कितना है, जीरो है, लेकिन चूंकि बाकी सब एक्स लिखा हुआ है तो इसीलिए हम यहाँ पे क्या लिख दिया, एक्स का पावर जीरो लिख देते हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ा कौन है, ये है, तो ये क्या हो जाएगा, इस बहुपद का घात हो जाएगा, ठीक है बच्चों, इतना समझ में आ गया, ठीक। अब बहुपद, किसी भी संख्या को बहुपद होने के लिए दो तीन कंडीशन फॉलो करने होते हैं, ठीक है। घात समझ में आ गया आप लोगों को। अब सारी की सारी संख्याएं जो चर और अचर संख्याएं हैं उनको एक साथ लिख देने से वो बहुपद नहीं हो जाती। मतलब बहुपद होने के लिए कुछ कंडीशन है, कुछ शर्त है, और उन शर्तों को मानेगा तभी वो बहुपद कहलाएगा। जैसे क्या है, पहला शर्त है कि जो घात है बहुपद का वो कभी भी माइनस में नहीं होना चाहिए, ठीक है। दूसरा कि जो बहुपद का घात है वो कभी भी भिन्न के रूप में नहीं होना चाहिए। ये दो चीज़ें एकदम आप लोगों को याद रखना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने एक बहुपद लिखा, लिखा x का power minus two plus five x plus six, क्या ये बहुपद है या नहीं? तो सबसे पहले चेक करेंगे क्या ये दोनों शर्तों को पूरा कर रहा है। पहला चीज कि बहुपद का घात देखना है, माइनस में नहीं होना चाहिए। अब देखो इसका घात जो है वो क्या है, माइनस में है, तो ये बहुपद नहीं है, ठीक है बच्चों। और चीज, बहुपद जो होता है उसका घात भिन्न में भी नहीं होना चाहिए। अगर five x square plus x का पावर वन बाई टू लिखा हुआ है और प्लस में फाइव लिखा हुआ है, तो क्या ये एक बहुपद है? तो ये बहुपद नहीं है। दो शर्त पूरा करना चाहिए, पावर जो हो वो यहाँ पे प्लस में हो, है ना, माइनस नहीं हो। तो इसका पावर प्लस में है, ये एक्स का पावर प्लस में है, ठीक है, प्लस में तो है, लेकिन भिन्न में भी नहीं होना चाहिए। पहला वाला तो भिन्न में नहीं है, लेकिन दूसरा वाला भिन्न में है, तो ये भी बहुपद नहीं कहलाएगा। पावर प्लस में होना चाहिए, साथ ही साथ भिन्न नहीं होना चाहिए, पूर्ण संख्या होना चाहिए। और एग्जाम्पल के जरिए क्लियर करते हैं, six x square plus five root x और माइनस फाइव लिखा हुआ है, क्या ये एक बहुपद है? तो ध्यान से देखिएगा, ये तो ऐसे ही लिखा जाएगा फाइव, रूट का मतलब क्या होता है, पावर वन बाई टू और माइनस में कितना, फाइव। देखिए यहाँ पे पावर कहाँ चला गया, भिन्न के रूप में चला गया, तो ये भी बहुपद नहीं है। बहुपद होने के लिए पावर प्लस होना चाहिए, साथ ही साथ पावर भिन्न के रूप में नहीं होना चाहिए, ठीक है। और एग्जाम्पल करते हैं बहुपद के लिए। अगर कहीं पे आपको दिखे five x square six by x minus five, क्या ये एक बहुपद है?
तो हम लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा था, ए का power n is equal to a का पावर, देखिए ये पावर प्लस में है, जब बटे में जाएगा ना तो उसका पावर का जो साइन है वो क्या होता है, चेंज हो जाता है। या तो हम लोग ऐसे कह सकते हैं कि अगर कोई संख्या इस तरीके से रहे तो इसको अगर हम ऊपर लेके जाना चाहें तो पावर का जो साइन है ना वो चेंज हो जाता है। ये प्लस में एन था, ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस एन हो जाएगा। यहाँ पे अप्लाई करेंगे इस फॉर्मूले को, जरा सा सिक्स, एक्स को ऊपर लेके जाना चाह रहे हैं, एक्स का पावर कितना है वन, ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस वन और माइनस में फाइव है, इस फॉर्मूले से है ना, पावर एन था ऊपर गया तो माइनस एन हो गया। तो अब बताओ क्या ये एक बहुपद है? तो नहीं है, है ना। और बाकी हम लोग जब सवाल लगाएंगे तो और भी सवाल हम लोगों को मिलेगा, तब वहाँ पे और चीज़ें क्लियर हो जाएगी। तो बहुपद होने के लिए दो चीज़ों का होना जरूरी है, घात शुड बी पॉजिटिव एंड घात जो है वो भिन्न के रूप में नहीं होना चाहिए। ठीक है जी, अब भिन्न के रूप में आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। चलिए एक सवाल और देखते हैं। बहुत बार एक्स लिख लिया, इस बार बाई लिख लेते हैं, ऐसे लिख लिया, चार बाई का पावर थ्री बाई टू और प्लस में फाइव, क्या ये एक बहुपद है? तो देखिए इसका जो घात है वो क्या है, एक है, कुछ नहीं है तो मतलब एक है, लेकिन इसका घात जो है ना वो तीन बटे दो है, यानी कि भिन्न के रूप में है, तो ये भी बहुपद नहीं हुआ। ठीक है जी, चलिए तो इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम लोग देखेंगे बहुपद के प्रकार। अब हम लोग देख लेते हैं बहुपद के प्रकार। तो बहुपद को जो बांटा गया है वो दो तरीके से बांटा गया है, एक घात के आधार पे और दूसरा पद के आधार पे। जैसे इंसानों को ही ले लो, इंसानों को बांटा जा सकता है कैसे, कलर के आधार पे बांटा जा सकता है कि काले वाले हो गए, गोरे वाले हो गए, है ना। इसी तरीके से लिंग के आधार पे बांटा जा सकता है, लड़का और लड़की बांटा जा सकता है, है कि नहीं। तो मतलब उम्र के आधार पे बांटा जा सकता है कि जवान बच्चा। तो बांटने के लिए कोई ना कोई एक यहाँ पे पैरामीटर आपको सेट करना पड़ेगा कि इस आधार पे बांट रहे हैं। तो हम लोगों ने यहाँ पे बहुपद को दो प्रकार से बांटा है, पहला घात के आधार पे और दूसरा पद के आधार पे। तो घात के आधार पे भी जो बहुपद होता है ना वो कई प्रकार के होते हैं। उसमें से जो सबसे पहला बहुपद है उसे कहा जाता है रैखिक बहुपद। रैखिक बहुपद किसे कहते हैं कि वैसा बहुपद जिसका घात कितना हो, एक हो, यानी कि एक घातीय बहुपद। अगर इसका हम सामान्य फॉर्म लिखें तो क्या हो जाएगा, सामान्य रूप, ये याद रखना जरूरी है। तो इसका सामान्य रूप होता है ए एक्स प्लस बी। ठीक है, अब देखिए ए के जगह पे आप कुछ भी लिख सकते हो, जैसे कि फाइव लिख दिया और साथ ही साथ क्या लिख दिया एक्स, और बी के जगह पे भी कुछ लिख सकते हो। ठीक है, ये क्या है, अचर संख्या है, तो फाइव एक्स प्लस क्या हो गया, फोर हो गया। और हाँ, यहाँ पे आप कभी भी ए को जीरो नहीं लिख सकते। ठीक है, कि हाँ भाई ए मन किया तो जीरो लिख दिया, बी जीरो हो सकता है लेकिन ए जीरो नहीं हो सकता। ये एग्जाम्पल हो गया। और क्या एग्जाम्पल हो जाएगा, ए के जगह पे थ्री बाई फोर लिख दिया, एक्स लिख दिया, प्लस में कुछ भी लिख सकते हैं, फाइव लिख दिया।
ये क्या है, एक प्रकार का बहुपद है। कैसा बहुपद है, तो रैखिक बहुपद है, ठीक है। अब देखिए और भी इसका एग्जाम्पल हो सकता है, माइनस का थ्री लिख दिया, एक्स लिख दिया और माइनस का फाइव लिख दिया। ए के जगह पे माइनस थ्री है, बी के जगह पे माइनस फाइव है, साथ ही साथ क्या है, एक्स। आप लोग कहोगे सर सिर्फ एक्स, बाई नहीं, बाई भी चलेगा। जैसे यहाँ पे लिख दिया माइनस फोर बाई और प्लस का फाइव, ये क्या है, रैखिक बहुपद है, ठीक है बच्चों। अब देखो हमने यहाँ पे कहा ए जीरो नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता भाई, हम जीरो रख के देखेंगे कि क्या कुछ गड़बड़ हो जाती है क्या। तो ए की जगह पे आप लोग जीरो रख दीजिए, तो देखो जीरो और इंटू में एक्स है और प्लस बी के जगह पे कुछ रख दो, फोर रख देते हैं, ठीक है, रख दिया। जीरो में एक से गुना हुआ जीरो हो गया, प्लस में फोर, सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा फोर। देखो तो इसमें जो चर संख्या है वो गायब हो गया, तो इस बहुपद का घात कितना बचा, ये शून्य हो गया। मतलब इसके साथ जो x या y जो भी है उसका घात कितना हो गया, जीरो हो गया। यहाँ पे देखिए ये सब में पावर एक था, इसका पावर एक था, इसका पावर एक था, इसका पावर एक था, इसीलिए इसको क्या कहा जाता था, एक घातीय। और इसका पावर कितना हो गया, शून्य हो गया, ठीक है, मतलब कि था ही नहीं। यहाँ पे एक्स जो है, एक्स वाला पद ही क्या हो गया, गायब हो गया, ठीक है। तो हम लोग अभी समझे थे कि चार लिखा हुआ है तो इसको चार गुने एक्स का पावर जीरो भी लिख सकते हैं, यानी कि शून्य घात का बहुपद हो गया, ठीक है। तो शून्य घात ही उसका समाप्त हो जाता है अगर आपने ए को जीरो कर दिया तो, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे ए को जीरो नहीं कर सकते। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा कि रैखिक बहुपद किसे कहते हैं। सामान्य रूप होता है ए एक्स प्लस बी, जहाँ पे आप ए को कभी भी जीरो नहीं रख सकते, माइनस में रख दो, प्लस में रख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, भिन्न के रूप में लिखो, पूर्णांक संख्या के रूप में लिखो, लेकिन जीरो नहीं लिखना है, ठीक है। रैखिक बहुपद हो गया। अब जो दूसरा यहाँ पे हम लोगों को पढ़ना है उसे कहते हैं द्विघात बहुपद, ठीक है। हम अभी यहाँ पे आगे पढ़ते हैं, इसको मैं रब कर देता हूँ, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है अभी। अब हम लोग देखेंगे द्विघात बहुपद, और सबसे ज़्यादा हमें यही पढ़ना है, जब समीकरण पढ़ेंगे तब भी, और बहुपद तो पढ़ ही रहे हैं, ठीक है। द्विघात बहुपद सामान्य रूप होता है इसका a x square plus b x plus c, ये याद रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। ए किसको कहते हैं, जो एक्स स्क्वायर के साथ गुना में होता है, बी किसको कहते हैं, जो एक्स के साथ गुना में होता है, और सी किसको कहते हैं, अचर पद को, जिसके साथ कोई नहीं होता। जब कोई नहीं है तो ये क्या हो गया, अचर पद हो गया। अब कोई जरूरी नहीं कि ए एकदम फिक्स हो गया कि एक्स स्क्वायर के साथ जो गुना में रहेगा वो ए ही रहेगा। द्विघात बहुपद के लिए ऐसा है। अभी हम लोगों ने देखा जब रैखिक बहुपद पढ़ रहे थे तो ए किसको कहते हैं, जो एक्स के साथ गुना में है, तो रैखिक बहुपद के लिए ए अलग है, है ना। द्विघात बहुपद के लिए क्या है, ए अलग है।
ऐसे समझ सकते हो कि किसी भी परिवार का बड़ा बेटा को ए कहते हैं। अब सब परिवार का बड़ा बेटा एक ही थोड़े है, हम अपने भाई अपने पिताजी के लिए बड़ा बेटा है तो अपने पिताजी के लिए है ना, हम अपने चचा के लिए तो है नहीं बड़ा बेटा, उनका बड़ा बेटा कोई और है। तो यहाँ पे जो सबसे पहला जो लिखते हैं ना, सबसे बड़ा घात के साथ जो होता है उसे ए कहते हैं। यहाँ पे सबसे बड़ा घात कितना है, वन, तो उसके साथ जो भी रहे उसे क्या कहेंगे, ए कहेंगे। ठीक है जी, उसके बाद वाले को बी कहेंगे, उसके बाद वाले को सी कहेंगे। इस तरीके से आगे बढ़ते चले जाना है। तो ये हो गया द्विघात बहुपद। इसका अगर कुछ एग्जाम्पल वगैरह देखें तो क्या हो जाएगा, जैसे कि ए के जगह पर टू लिख दिया, पावर ओ सॉरी टू लिखना है, हाँ, प्लस फाइव एक्स प्लस सिक्स, ये एक द्विघात बहुपद हो गया। ठीक, आप लोग कहोगे सर बीच में से अगर ये ना रहे ये ना रहे तो यहाँ पे a is equal to हम लोग जीरो नहीं रख सकते, b is equal to zero रख सकते हो, c is equal to zero रख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन a is equal to zero नहीं रख सकते। पहले b is equal to zero रख दें, देखो a के जगह पे फाइव रख दिया, एक्स स्क्वायर लिख दिया, b is equal to zero रख देंगे तो जीरो के साथ गुना होकर ये गायब हो जाएगा, और c is equal to four रख दिया तो ये भी एक द्विघात बहुपद है, कोई जरूरी नहीं कि तीनों रहे। ठीक है, हाँ, अगर c is equal to zero रखोगे तो क्या बनेगा, सिक्स एक्स स्क्वायर लिख दिया, मतलब a के जगह पे सिक्स लिख दिया, b के जगह पे सेवन लिख देते हैं, कुछ भी लिख सकते थे, c के जगह पे जीरो लिख दिया तो जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, तो ये भी एक प्रकार का क्या है, द्विघात बहुपद है। ठीक है, अब देखो अगर a is equal to zero रख देंगे तो जीरो गुने में x square, b is equal to कुछ भी रख सकते हैं, है ना, ऐसे लिख दिया, तो ये वाला चीज गुना होके जीरो हो जाएगा, तो ये कितना बचेगा, फोर एक्स माइनस फाइव, इसको रब कर देते हैं। अब देखो ये एक रैखिक बहुपद बन गया, द्विघात रहा ही नहीं। तो मतलब a को जैसे ही हमने जीरो रखा बहुपद का काम ही खत्म हो गया, मतलब जो उसका नाम था जिसके वजह से वो द्विघात था वही खत्म हो गया। ठीक है, तो हम लोग a को जीरो नहीं रख सकते, उसके बाद वालों को जितना मर्जी जीरो रखना है रखते रहिए। इतना समझ में आ गया। इसी के तरह हम लोग एक और बहुपद जानते हैं जिसको कहा जाता है त्रिघात बहुपद, इसको भी यहीं पे देख लेते हैं। ठीक है, त्रि मतलब होता है तीन, घात तो समझ ही गए होंगे। तो इसका सामान्य रूप कैसा हो जाएगा बच्चों, थोड़ा सा बढ़िया से सामान्य जनरल फॉर्म, तो इसका होता है ए एक्स का पावर तीन, बी एक्स का स्क्वायर, सी एक्स और प्लस में क्या, डी। समझ में आ रहा है? इसका बड़ा बेटा कौन है, जो x का पावर तीन के साथ जो गुना में है उसको a बोलेंगे, और जो x स्क्वायर के साथ गुना में है उसको क्या बोलेंगे, b बोलेंगे। चेंज हो गया यहाँ पे a b। ठीक है जी, अब इसका कुछ भी आप मतलब एक दो एक सर ये एग्जाम्पल लगा लीजिए, ए के जगह पे चार रख दिया, बी के जगह पर भी चार रख दो, चलो फाइव रख दो, कुछ भी रख सकते हो भाई। सी के जगह पे क्या रख दो, माइनस में रखें कुछ, माइनस थ्री रख दिया, और डी के जगह पे फाइव रख दिया, लो बन गया एक एग्जाम्पल। हाँ, ए कभी भी जीरो नहीं हो सकता, ए जब जीरो हो जाएगा तो ये वाला पद खत्म हो जाएगा, तो ये द्विघात बन जाएगा। ठीक है, इतना तो मैं समझ सकता हूँ कि आप लोग समझ रहे होंगे।
ठीक है जी। इसके अलावा ये जीरो हो जाए, ये जीरो हो जाए, ये जीरो हो जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, लेकिन ए जीरो नहीं करना है। जैसे एग्जाम्पल देखें, चलो देखो चार एक्स का पावर तीन, इसको जीरो कर देते हैं, इसको भी जीरो कर दो, इसको भी जीरो रख दो, तब भी ये कितने घात का बहुपद है, तीन घात का बहुपद है। हाँ, इसमें पद कितने हैं, सिर्फ एक पद है, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन घात कितना है, तीन है, है ना। तो ये क्या है, एक त्रिघातीय बहुपद है। ठीक है बच्चों, आप कुछ भी लिख सकते हो, जैसे लिख दिया फाइव एक्स का power three six x plus five, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये वाला पद गायब हो गया, ये है ही नहीं, b is equal to zero है, देखो है ना, एक्स स्क्वायर वाला पद है नहीं है, तो एक्स स्क्वायर गया कहाँ, चूंकि बी जीरो था इसलिए एक्स स्क्वायर उससे गुना होकर के क्या हो गया, गायब हो गया। ठीक है, हाँ c is equal to six है, साथ में एक्स है, डी इज इक्वल टू क्या है, फाइव है, और ये तो है ही है, तो ये क्या हो गया, एक त्रिघातीय बहुपद हो गया। ठीक है बच्चों, तो द्विघात समझ में आ गया, त्रिघात समझ में आ गया। अब हम लोग लगे हाथ यहाँ पे समझ लेते हैं पद के आधार पे। अब देखिए चार घात वाले हम लोगों को पढ़ना नहीं है, मेन पढ़ना है द्विघात और त्रिघात। ठीक है, एक घात वाला भी बहुत कम पढ़ना है। इनमें हम लोग मूल वगैरह भी देखेंगे आगे चल करके, थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं, थोड़ा सा पद के आधार पे देख लेते हैं, बहुत जल्दी हो जाएगा। तो सबसे पहला होता है एक पदी। तो एक पदी बहुपद किसको कहेंगे, वैसा बहुपद जिसमें केवल एक पद हो। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे लिखा हुआ है चार एक्स, तो इसमें कितने पद हैं, एक पद है। अगर सिर्फ एक्स लिखा हुआ है तो कितना पद है, एक पद है। ठीक है, पद क्या, पद तब तक एक रहेगा जब तक प्लस और माइनस से कोई चीज अलग ना होया हुआ रहे। जैसे कि फाइव एक्स बाई जेड, कितना पद है बच्चों, एक ही पद है। ठीक है, तो दो पद कैसे, जैसे कि मैं समझाता हूं, एक्स और प्लस में बाई, तो ये कितना पद है, ये एक अलग पद हो गया, ये एक अलग पद हो गया, क्योंकि अलग कौन कर रहा है, प्लस कर रहा है, दो पद हो गया। तो इसको एक पदी नहीं बोलेंगे, इसको रब कर देते हैं। एक पदी कौन है भाई, पाँच बटे दो एक्स स्क्वायर। अभी भी कितना पद है, एक पद है। गुना और भागा जो है वो पद नहीं पैदा करता, पद बनाने का जिम्मेदारी सिर्फ प्लस और माइनस को मिला हुआ है। ठीक है, ये आप लोगों को बस याद रख लेना है। तो ये सभी के सभी एक पदी के एग्जाम्पल। इसी तरीके से द्विपदी, द्विपदी किसे कहेंगे, जिसमें केवल दो पद हो। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे एक्स लिख दिया, बाई लिख दिया, दो पद हैं। ठीक है, अगर आपको four x square plus five लिख दिया, कितने पद हैं, दो पद हैं। अगर ऐसा लिखा हुआ है कि चार एक्स और प्लस में आठ लिख दिया, कितने पद हैं, दो पद हैं। अच्छा, बाई नहीं लिखते हैं हम, आठ बाई लिख दिया, कितने पद हैं, दो पद हैं। सिर्फ प्लस ही नहीं, माइनस भी रहेगा तब भी हो जाएगा। जैसे बाई स्क्वायर माइनस में एट लिख दिया, क्या है, कितने पद हैं, दो पद हैं। ठीक है, जेड स्क्वायर प्लस में फाइव लिख दिया, कितने पद हैं, दो पद हैं। ठीक है जी, तो ये द्विपदी हो गए। इसी तरीके से त्रिपदी क्या हो जाएगा, अब आप लोग समझ रहे होंगे, वैसा बहुपद जिसमें कितने पद हो, तीन पद हो, उसे क्या कहेंगे, त्रिपदी कहेंगे। ठीक है, ऐसे ही आगे बढ़ते चला जाएगा, बाकी तो आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग आते हैं बहुपद का मान कैसे निकलता है किसी एक पर्टिकुलर के लिए।
वैल्यू के लिए, ठीक है। तो इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, अगर नहीं लिए हैं तो वीडियो को बैक कीजिए और स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम लोग देख लेते हैं मान, बहुत जल्दी अब हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं जो कि एग्जाम में आता है वो मान। देखिए हमने यहाँ पे एक बहुपद लिखा x square plus five x plus six. बहुपद को इंग्लिश में पॉलिनोमियल कहते हैं, तो इसका एक नाम देना होता है कि ये पी है, पी स्टैंड्स फॉर पॉलिनोमियल। अच्छा, यहाँ पे चर संख्या क्या है, एक्स, तो लिखेंगे बहुपद है एक्स के रूप में, तो p x is equal to ये हमारा बहुपद हो गया। अब आपसे कोई कह दे कि इस बहुपद का मान निकालो, तो मान इस तरीके से निकालना होता है, ऐसे लिख देगा कि ये बताइए कितना, यानी कि जहां जहां पे भी आपको x दिखे वहां पे आप क्या रख दीजिए, दो रख दीजिए। तो हम लोग कहेंगे बहुपद का मान कितने पे, दो पे, ठीक है। देखिए सवाल निकाल के जरा करते हैं, तो p two is equal to x के जगह पे टू रख दीजिए, फाइव है तो फाइव लिख दिया, x के जगह पे टू लिख दिया और प्लस में सिक्स, सॉल्व कर दीजिए, दो का स्क्वायर चार होता है, पाँच दूनी दस और प्लस में सिक्स, जोड़ोगे तो कितना आएगा, सिक्सटीन आएगा, ठीक है। तो इसको कहते हैं मान निकालना। बहुपद का ये क्या हो गया, मान हो गया। एक और बहुपद लिखते हैं p, चलो इस बार बाई लिख देते हैं, मतलब कि बाई के पद में लेना, बाई स्क्वायर प्लस में कुछ भी ले सकते हैं, टू बाई ले लें और माइनस में क्या ले लिया, टेन ले लिया। आपसे कह दिया जाए कि पी थ्री निकालो, यानी कि जहां पे भी बाई दिखे वहां पे आप क्या रखोगे, थ्री रखोगे। तो थ्री पे इस बहुपद का मान निकालने जा रहे हैं। तो देखिए बाई है तो बाई की जगह पे तीन रखेंगे, पावर दो था तो पावर दो लिख दिया, टू है तो टू लिखा, बाई की जगह पे थ्री और प्लस में कितना, टेन। अब देखो तीन का स्क्वायर कितना होता है, नौ होता है, और ये कितना सिक्स हो जाएगा और प्लस में टेन हो जाएगा। अब देखो नौ और छः पंद्रह और दस कितना हो जाएगा, पच्चीस, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग बहुपद का मान निकाल सकते हैं। आप किसी पे भी मान निकाल सकते हो। चलो एक जेड पे ले लेते हैं, p z is equal to मान लीजिए z square plus five z और माइनस में सिक्स है, ठीक है जी। अब आपसे कोई कह दे कि पी वन निकालिए, यानी कि जहां पे भी आपको जेड दिखे ना वहां पे वन रख देना है, ठीक। तो ये जेड है तो जेड के जगह पे वन, उसका स्क्वायर था तो वन का भी स्क्वायर प्लस फाइव, जेड के जगह पे वन और माइनस सिक्स। देखो वन का स्क्वायर वन होता है, फाइव इज टू वन तो फाइव होगा और माइनस में सिक्स होगा, फाइव और वन सिक्स और सिक्स में से सिक्स जाएगा तो कितना बचेगा, जीरो। तो इस तरीके से हम लोग वैल्यू निकाल सकते हैं बहुपद का किसी भी मान के लिए, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं बहुपद का शून्यक किसे कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। अब देखिए हम लोगों को पढ़ना है शून्यक। जैसे कि हमने यहाँ पे एक बहुपद ले लिया p x, x square माइनस में फाइव एक्स ले लिया और प्लस में यहाँ पर ले लिया सिक्स, ठीक है। ये एक हो गया बहुपद। आपसे कहा गया कि इस बहुपद का शून्यक निकालिए। तो सबसे पहले तो मतलब समझिए कि शून्यक का मतलब होता क्या है, ठीक है। तो शून्यक एक्स या वाई जिस पद में भी लिखा रहे, जिस रूप में भी लिखा रहे, जैसे बहुपद यहाँ पे किसके रूप में है, एक्स के रूप में है, तो एक्स का वैसा मान, ध्यान से सुनिएगा, एक्स का वैसा मान जिसके लिए इस बहुपद का मान जीरो हो जाए, शून्य हो जाए, उस मान को इस बहुपद का क्या कहते हैं, शून्यक कहते हैं। यानी कि x is equal to जितना रखने पे इसको सॉल्व करके जीरो आ जाए उसे ही क्या कहेंगे, इस बहुपद का शून्यक कहेंगे। जैसे देखिए यहाँ पे अगर हम x is equal to two रखते हैं, मान के चलिए, देखिए x is equal to two रखते हैं तो क्या हो जाता है, दो का स्क्वायर माइनस फाइव, एक्स के जगह पर टू और प्लस में सिक्स, दो का स्क्वायर कितना होता है, चार होता है, पाँच दूनी कितना, दस और प्लस में सिक्स, देखो छः और चार कितना, दस माइनस दस इज इक्वल टू कितना, जीरो हो गया। तो x is equal to जब हमने टू रखा तो बहुपद जोड़ घटा के कितना हो गया, जीरो। तो टू जो है ना वो इस बहुपद का क्या है, शून्यक है, क्योंकि टू ने क्या किया, इस पूरे बहुपद को शून्य कर दिया। बात समझ में आया? X का या y का वैसा मान जिसको रखने पे पूरा बहुपद क्या हो जाए, शून्य हो जाए, उसी को क्या कहते हैं, उस मान को क्या कहते हैं, उस बहुपद का शून्यक कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि x is equal to two रखने पे बहुपद का मान शून्य हो गया, तो इसीलिए इस बहुपद का शून्यक कितना हुआ, टू हुआ। अब यह सवाल उठता है कि किसी भी बहुपद का कितना शून्यक होता है। सवाल समझ में आ रहा है कि किसी भी बहुपद का कितना शून्यक होता है। क्या यहाँ पे ऐसा कोई और भी संख्या है जो हम रखेंगे तो ये बहुपद शून्य हो जाएगा? जैसे देखो यहाँ पे हम थ्री रख के देखते हैं, यही सवाल लिखते हैं, x square minus five x और प्लस कितना है, सिक्स है। थ्री रखो तो, तो, तो थ्री का स्क्वायर माइनस फाइव थ्री और प्लस का कितना है, सिक्स, ये कितना नाइन हो जाएगा, पाँच दिया पंद्रह और प्लस में कितना सिक्स, नौ और छः जोड़ेंगे तो पंद्रह हो जाएगा और माइनस में पंद्रह, देखो इज इक्वल टू क्या हो गया, जीरो हो गया। तो देखिए तो थ्री रखने पे भी बहुपद का मान क्या आ रहा है, शून्य आ रहा है, तो थ्री भी क्या है, शून्यक है। तो यहाँ पे तो आदमी कंफ्यूज हो जाएगा कि भाई कितना शून्यक होगा, दस बारह हो जाएगा क्या? तो इसका सिंपल सा जवाब है, बहुपद जितने घात का रहेगा उसके उतने ही शून्यक रहेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे बहुपद लिखा है वो कितने घात का है, दो घात का है, ठीक है। तो कितना शून्यक इसका होगा, दो शून्यक। पहला शून्यक दो था, दूसरा शून्यक तीन है। इसके अलावा दुनिया का कोई भी संख्या रख लोगे ये बहुपद कभी भी शून्य नहीं होगा, कुछ ना कुछ मान देगा। जैसे कि हम तीन के अलावा कुछ रख लेते हैं, चार रख करके देखें, यहाँ पे देखो शून्य नहीं देगा। जैसे एक्स के जगह पे चार रखेंगे तो चार का स्क्वायर माइनस फाइव इंटू फोर और प्लस में कितना है, सिक्स। चार का स्क्वायर सोलह होता है और पाँच छः के कितना, बीस और प्लस में सिक्स, सोलह और छः कितना हो जाएगा, बाईस माइनस बीस और कितना आंसर आ गया, टू आ गया। देखो शून्य आया नहीं आया, अब कभी आएगा भी नहीं।
ये शून्य तभी आएगा जब हम क्या रखेंगे, टू रखेंगे या तो फिर थ्री रखेंगे। तो जितना घात होता है उतना ही उस बहुपद का शून्यक होता है। तो दो घात वाले बहुपद का कितना शून्यक होगा, दो शून्यक। तीन घात वाले बहुपद का कितना शून्यक होगा, तीन। चार घात वाले बहुपद का कितना शून्यक होगा, चार। ठीक है, तो शून्यक निकालने का तरीका हम लोग वहाँ देखेंगे, जब सवाल लगाएंगे तो हम लोग देखेंगे कि शून्यक किस तरीके से निकाला जाता है। पहले मैंने ये बता दिया शून्यक कहते किसे हैं, ठीक है, और मतलब कितने कितने शून्यक होते हैं वो आप लोग नोट में लिखते चले जाइएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या है ना, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग शून्यक निकालते नहीं हैं, लेकिन उसका जोड़, उसका मतलब शून्यकों का योगफल, शून्यकों का गुणनफल, ये मतलब बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। एग्जाम में एकदम एक नंबर का तो आना ही आना है कि शून्यकों का योग निकालिए, शून्यकों का गुणनफल निकालिए। पहले सवाल समझ लें ये है क्या, शून्यकों का योग, शून्यकों का गुणनफल, ये सब क्या है भाई। तो मैं यहाँ पे इसको रब करता हूँ और देखते हैं द्विघात बहुपद के बारे में अब हम लोग देखेंगे। ठीक है, द्विघात बहुपद, इसको रहने देता हूँ, आप लोग लिख लेना कि ये कौन से के लिए हो रहा है, द्विघात के लिए। सबसे पहला चीज शून्यकों का योग, ठीक है। तो शून्यक कितना पीस, द्विघात बहुपद का शून्यक कितना होता है, दो शून्यक होता है, दो घात तो कितना शून्यक, दो शून्यक। दोनों का कुछ नाम दे दें, पहला शून्यक को कह देते हैं अल्फा, दूसरे शून्यक को क्या कह देते हैं, बीटा। इसको अल्फा पढ़ते हैं, इसको बीटा पढ़ते हैं। योग मतलब होता है जोड़, तो यानी कि alpha plus beta is equal to क्या होगा, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला होता है कि alpha plus beta is equal to minus B बटे ए, ठीक है। अब इसीलिए उस टाइम पे कहा था कि ए बी सी ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और पहचानना आना चाहिए कि कौन ए है, कौन बी है और कौन सी है। जैसे यहाँ पे देखिए द्विघात बहुपद का बात हो रहा है, तो द्विघात के लिए ए बी सी कौन होता है, देखिए इस तरीके से होता है ना, A x square plus B x और प्लस क्या सी। स्क्वायर के साथ जो गुना में रहता है वो ए होता है, एक्स के साथ जो गुना में होता है वो बी होता है, और जो अकेले होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, सी कहते हैं। यहां देखिए अल्फा प्लस बीटा माइनस है फॉर्मूले में, माइनस लिख दिया। क्या कह रहा है, बी, बी किसको कहते हैं, जो एक्स के साथ गुना में होता है। एक्स के साथ गुना में कौन है भाई, तो पाँच है, तो लिख दिया माइनस पाँच, और हाँ चिन्ह के साथ लिखना है, और बटे में क्या, ए। तो ए कौन है, जो एक्स स्क्वायर के साथ गुना में होता है। देखो एक्स स्क्वायर के साथ जो गुना में होता है उसको क्या बोलते हैं, ए। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ गुना में तो कोई है ही नहीं, तो ऐसा नहीं है कि कोई नहीं है, एक है, एक लिखने की जरूरत नहीं होती इसलिए लिखते नहीं है। तो देखो माइनस और माइनस गुना होके प्लस हो जाएगा, बटे में एक लिखना है, तो एक लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है और ये प्लस लिखने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, तो कितना आ गया फाइव। ठीक है, तो शून्यकों का जो योग आया वो कितना आया फाइव। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाऊं, अभी हमने देखा था इसका शून्यक, पहला शून्यक दो था, दूसरा शून्यक तीन है, योग मतलब जोड़ है, दोनों को जोड़ो तो कितना आया फाइव। ठीक है, तो क्या हमको शून्यक पता था जब हमने इस तरीके से निकाला उसका जोड़? तो नहीं, बिना जाने कि शून्यक है कौन कौन हम लोग उसका जोड़ निकाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे निकाला शून्यकों का जोड़ कितना हो गया फाइव। ठीक है, और हमको यहाँ पे चूंकि पता भी था कि पहला शून्यक दो है और दूसरा शून्यक तीन है, तो दोनों को जोड़ने पे देखो कितना आ रहा है फाइव आ रहा है। तो हम लोग यहाँ से डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हैं, शून्यकों का योग बराबर माइनस बी बाई ए। ठीक है बच्चों, ये आपको समझ में आना चाहिए। अब यहाँ पे एक दो और एग्जाम्पल कर लेते हैं जिससे कि और क्लियर हो जाए चीज़ें। ठीक है, कि शून्यकों का योग कैसे निकलता है। तो एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं चीज़ों को। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ five x square plus ten x minus कितना फिफ्टीन लिख दूँ, इसका अल्फा प्लस बीटा लिखना है। तो क्या होता है formula, minus B by A. ठीक है, तो ये माइनस के लिए यहाँ पे माइनस लिखो, बी जो x के साथ गुना में होता है तो कितना है दस बटे में a, a कितना है जो स्क्वायर के साथ गुना में होता है। सॉल्व कीजिए कितना बार में जाएगा, दो बार में, तो माइनस टू। हमको नहीं पता कि कौन है शून्यक, कौन कौन है, है ना, लेकिन हमको ये पता है कि दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, माइनस टू आएगा। ठीक है, हो सकता है पहला शून्यक माइनस सात हो, दूसरा शून्यक पाँच हो, दोनों को जोड़ने पे कितना आ रहा है, माइनस टू आ रहा है कि नहीं आ रहा है। कोई जरूरी ना है कि यही वाला है, हो सकता है पहला शून्यक माइनस आठ है, दूसरा शून्यक छः है, दोनों को जोड़ने पे क्या आएगा, माइनस टू आएगा। तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन जोड़ने पे हमेशा माइनस टू आएगा, ये हम लोग कन्फर्म होकर कह सकते हैं। ठीक है, तो शून्यकों का योग हम लोग इस तरीके से निकालते हैं द्विघात के लिए। अब हम लोग देखते हैं शून्यकों का गुणनफल। शून्यकों का गुणनफल, उसका भी एक फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला आप लोग लिख लीजिएगा। यहां पे मैं लिख देता हूं गुणनफल। गुणनफल का मतलब होता है गुना, पहला शून्यक अल्फा, दूसरा शून्यक बीटा, दोनों के बीच में गुना का चिन्ह, तो alpha into beta is equal to होता है सी बटे ए। ठीक है बच्चों, alpha into beta is equal to C बटे ए। जैसे देखिए यहाँ पे वही पुराना एग्जाम्पल लेते हैं, कौन सा, x square minus five x plus six वाला, क्योंकि इसके बारे में हम लोग जानते हैं शून्य कितना इसका दो है और तीन है। अभी मान के चल रहे हैं कि हमको पता नहीं है, हम लोग डायरेक्ट अल्फा इंटू बीटा निकाल रहे हैं। तो alpha into beta is equal to क्या, सी, तो सी किसको कहते हैं, जो अकेले में रहता है, तो सी बटे में ए, ए किसको कहते हैं, जो स्क्वायर के साथ गुना में, तो alpha into beta is equal to कितना आया बच्चों, बताना जरा, सिक्स आया ना। और ऐसे अल्फा कितना था, दो था, और बीटा कितना है, तीन। कोई जरूरी नहीं कि दो ही को अल्फा माने, आप अल्फा को तीन भी रख सकते हो। ठीक है, दोनों को जरा गुना करो तो टू इंटू थ्री कितना, दो तिया छः, ठीक है। तो alpha into beta is equal to जो होता है वो होता है सी बटे ए, और alpha plus beta is equal to क्या होता है, माइनस बी बटे ए, ठीक है। द्विघात समीकरण के लिए ये दो चीज़ें जानना बहुत आवश्यक है, ठीक है बच्चों। अब इसके अलावा क्या है कि कभी-कभी आपको शून्यकों का जोड़ दिया रहेगा, शून्यकों का गुणनफल दिया रहेगा और आपको कह देगा कि द्विघात समीकरण बना के दिखाओ। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब देखिए द्विघात समीकरण कैसे बनता है अगर ये दो चीज़ दिया रहे तो, ठीक है। इस पे मैं सवाल नहीं करवाऊंगा अभी, एग्जाम्पल नहीं करवाऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। मैं बस फॉर्मूला बता दे रहा हूँ, सवाल हम लोग बाद में कर लेंगे, ठीक है, जब हम लोग एक्सरसाइज करेंगे। तो यदि अल्फा प्लस बीटा दिया रहे और अल्फा इंटू बीटा दिया रहे तो द्विघात बहुपद इज इक्वल टू होता है x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta. ये फॉर्मूला लिख लीजिए। यूज कैसे करना है वो हम लोग कल के लाइव वीडियो में देख लेंगे, ठीक है। कल जो लाइव चलने वाला है ना, या तो आप अगर वीडियो में ये कल अपलोड करूंगा तो आज ही चल जाएगा, ठीक है, हाँ, क्योंकि अभी रात में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो ये हो जाता है द्विघात बहुपद, ठीक है। चलो एक एग्जाम्पल कर लेते हैं, कर ही लेते हैं। मान लीजिए कि alpha plus beta is equal to five दे रखा है, ठीक है, और अल्फा गुने बीटा इज इक्वल टू कुछ भी मान लेते हैं सिक्स दे रखा है, मान लिया, ठीक है। तो बहुपद बराबर क्या हो जाएगा, तो बहुपद बराबर क्या लिखा हुआ है, x square minus alpha plus beta, तो अल्फा प्लस बीटा कितना है फाइव और गुने में कितना है एक्स, और प्लस है तो यहाँ पे लिखा प्लस अल्फा गुने बीटा कितना दे रखा है सिक्स। देखिए बहुपद बन करके रेडी हो गया, ठीक है। ये भी एग्जाम में आते रहता है, ठीक, तो ये आपको करने आना चाहिए। तो द्विघात बहुपद में इतना ही पढ़ना था। अब थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं त्रिघात बहुपद, ठीक है। अब त्रिघात के लिए थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग।